Welcome to Blade Learner K12. आज हम Vedic mathematics division by single digit पढ़ेंगे। It's me Amit Kumar. अगर आप इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखें, पहले इस वीडियो को देखें, आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं, उसके बाद इस वीडियो को देखें। सभी एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। देखिए ये division method क्या कहता है। सबसे पहले आपको ये पता रहना चाहिए कि हम नॉर्मल मेथड से कैसे डिवाइड करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम Vedic Mathematics का ट्रिक सीखने का प्रयास करेंगे। अगर आपको याद हो नॉर्मल मेथड से तो ऐसे कुछ डिवाइड होता है। टू से डिवाइड करना है, टू से नाइन में टू फोर जा एट वन, ये सेवन नीचे आएगा, टू एट जा सिक्सटीन वन एंड ये फाइव नीचे आएगा, टू सेवन जा फोर्टीन वन, ये फोर नीचे जाएगा, टू सेवन जा फोर्टीन, नेक्स्ट ये टू नीचे आएगा, टू वन जा टू, ये थ्री नीचे आएगा एंड टू वन जा टू, थ्री माइनस टू वन, सिक्स नीचे आएगा, वन सिक्स सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन और ये कट के जीरो। ऐसे हम आज तक डिवाइड करते आए हैं। Vedic Mathematics क्या है, इस मेथड को थोड़ा सा इजी करता है और लॉन्ग कैलकुलेशन में जाने से हमको रोकता है। देखते हैं कैसे हम Vedic Mathematics से डिवाइड करेंगे सेम डिवीजन। देखिए टू से इसको डिवाइड करना है तो एक चीज हमको देखना है, पहले नाइन में चेक करेंगे, नाइन में टू कितना बार आएगा, नाइन में टू फोर टाइम्स आएगा, टू फोर जाए एट, कुछ बचा, हाँ वन सिक्स वन रिमेनिंग है ना, वन को यहाँ पे छोटा सा वन लिख दिया। वन सेवन कितना है, सेवनटीन, सेवनटीन में टू कितना बार आएगा, एट टाइम्स। फिर से वन रिमेनिंग है, वन को यहाँ पे लिख दिया। फिफ्टीन में टू कितना टाइम्स आएगा, सेवन टाइम्स, टू सेवन जा फोर्टीन, फिर एक रिमेनिंग है, एक को यहाँ लिख दिया। फोर्टीन में टू कितना टाइम्स आएगा, सेवन टाइम्स, टू सेवन जा फोर्टीन, यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा, ये टू ऐसे ही, टू में टू कितना टाइम्स, वन टाइम्स, थ्री में टू कितना टाइम्स, वन टाइम, टू वन जा टू, एक रिमेनिंग है, यहाँ पे चला जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन और हमारा डिवीजन हो गया।
देखिए ऐसे ही क्या है, हमको इसको डिवाइड करना है थ्री से। एक तो नॉर्मल मेथड है, अब हम Vedic Mathematics के मेथड से डिवाइड करने का प्रयास करेंगे। नाइन में थ्री कितना बार आएगा? थ्री टाइम्स, थ्री थ्री जा नाइन। सेवन में थ्री कितना टाइम्स आएगा? थ्री टू जा सिक्स, एक रिमेनिंग है, एक को यहाँ लिख दिए। फिफ्टीन में थ्री कितना टाइम्स आएगा? फाइव टाइम्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, कुछ भी नहीं बचा। फोर में थ्री कितना टाइम्स आएगा? वन टाइम, थ्री वन जा थ्री, एक बचा रिमेनिंग। ट्वेल्व में थ्री कितना टाइम? थ्री फोर जा ट्वेल्व, कुछ भी नहीं बचा। थ्री में थ्री कितना टाइम्स आएगा? वन टाइम। सिक्स में थ्री कितना टाइम्स आएगा? टू टाइम्स। और हमारा आंसर देखिए फोर से डिवाइड करेंगे, Vedic Mathematics को फॉलो करेंगे। ये क्या बोलता है, इस नाइन में फोर कितना बार आएगा? टू टाइम्स, फोर टू जा एट, कुछ बचा? हाँ बचा एक, वन। फोर में सेवनटीन ग्रेड कितना टाइम्स आएगा? फोर टाइम्स, फोर फोर जा सिक्सटीन, वन रिमेनिंग, वन यहां लिख देंगे। फोर फिफ्टीन में फोर कितना टाइम्स आएगा? फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री रिमेनिंग ना, ये थ्री यहां पे आ गया। थर्टी फोर में फोर कितना बार आएगा? फोर एट जा थर्टी टू, टू रिमेनिंग। ट्वेंटी टू में फोर कितना टाइम्स आएगा? फाइव टाइम्स, फोर फाइव जा ट्वेंटी, टू रिमेनिंग। अब ट्वेंटी थ्री में फोर कितना टाइम्स आएगा? फोर फाइव जा ट्वेंटी एंड फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, मीन्स फोर फाइव जा ट्वेंटी, थ्री रिमेनिंग, ये थ्री यहां पे आ जाएगा। थर्टी में फोर कितना टाइम्स आएगा? फोर सेवन जा twenty eight, still two remaining, still two remaining, तो ये टू इधर लिख दिए और यहाँ पे डेसिमल पुट कर दिए, डेसिमल का जीरो आ गया एंड फोर फाइव जा ट्वेंटी, ठीक है, तो हमारा आंसर आ गया। नेक्स्ट फाइव का डिवीजन में देखेंगे, इसमें क्या है, Vedic Mathematics ट्रिक से सीखने का प्रयास करेंगे। फाइव, नाइन में फाइव कितना टाइम्स आएगा? फाइव वन जा फाइव, फोर रिमेनिंग, फोर यहां लिख दिए। फोर्टी सेवन में फाइव कितना टाइम्स आएगा? फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, टू रिमेनिंग। ट्वेंटी फाइव में फाइव कितना टाइम्स आएगा? फाइव टाइम्स, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, कुछ भी नहीं बचा। फोर में फाइव कितना टाइम्स आएगा? एक बार भी नहीं, तो यहाँ पे लिख दिए हम जीरो। अब ये फोर जंप होके यहाँ चला गया फोर्टी टू में। फोर्टी टू में फाइव कितना टाइम्स आएगा? फाइव एट जा फोर्टी, टू रिमेनिंग। ट्वेंटी थ्री में फाइव कितना टाइम्स आएगा? फाइव फोर जा ट्वेंटी, थ्री रिमेनिंग। थर्टी फाइव में फाइव कितना टाइम्स आएगा? फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। ये है हमारा आंसर।
सिक्स से डिवाइड करेंगे, नाइन में सिक्स कितना टाइम्स आएगा? वन टाइम, सिक्स वन जा सिक्स, थ्री रिमेनिंग, थ्री यहां लिख दिए। थर्टी सेवन में सिक्स कितना टाइम्स आएगा? सिक्स टाइम्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, वन रिमेनिंग। फिफ्टीन में सिक्स कितना टाइम्स आएगा? वन टाइम, टू टाइम, कितना टाइम? सिक्स टू जा ट्वेल्व, थ्री रिमेनिंग। थर्टी फोर में सिक्स कितना टाइम्स आएगा? फाइव टाइम्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, फोर रिमेनिंग। फोर्टी टू में सिक्स कितना टाइम्स आएगा? सेवन टाइम्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू। थ्री में सिक्स कितना टाइम्स आएगा? एक बार भी नहीं, इसके लिए जीरो आ गया। ये थ्री जंप होके इधर चला गया। थर्टी सिक्स में सिक्स कितना टाइम्स आएगा? सिक्स टाइम्स, आंसर। ऐसे सेवन से डिवाइड करने का रूल, नाइन में सेवन कितना टाइम्स आएगा? वन टाइम, टू रिमेनिंग। ट्वेंटी सेवन में सेवन कितना टाइम्स आएगा? थ्री टाइम्स, सेवन थ्री ट्वेंटी वन, सिक्स रिमेनिंग। सिक्सटी फाइव में सेवन कितना टाइम्स आएगा? नाइन टाइम्स, सेवन नाइन सिक्सटी थ्री, टू रिमेनिंग। ट्वेंटी फोर में सेवन कितना टाइम्स आएगा? Three time, ट्वेंटी वन, थ्री रिमेनिंग। थर्टी टू में सेवन कितना टाइम्स आएगा? फोर टाइम्स, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फोर रिमेनिंग। फोर्टी थ्री में सेवन कितना टाइम्स आएगा? सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, वन रिमेनिंग। फोर्टीन में सेवन कितना टाइम्स आएगा? टू टाइम्स, सेवन टू जा फोर्टीन, गॉट आंसर। एट से डिवाइड करना है ऐसे ही, नाइन में एट कितना टाइम्स आएगा? वन टाइम, एट वन जा एट, वन रिमेनिंग, वन यहां आ गया। सेवनटीन में एट कितना टाइम्स आएगा? टू टाइम्स, एट टू जा सिक्सटीन, वन रिमेनिंग। फिफ्टीन में एट कितना टाइम्स आएगा? वन टाइम, एट वन जा एट, सेवन रिमेनिंग। सेवेंटी फोर में एट कितना टाइम्स आएगा? नाइन टाइम्स, एट नाइन जा सेवेंटी टू, टू रिमेनिंग। ट्वेंटी टू में एट कितना टाइम्स आएगा? एट टू जा सिक्सटीन एंड सिक्स रिमेनिंग। सिक्सटी थ्री में एट कितना टाइम्स आएगा? एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स एंड सेवन रिमेनिंग। सेवेंटी टू में एट कितना टाइम्स आएगा? नाइन जब नाइन से डिवाइड करेंगे, नाइन में नाइन कितना टाइम्स आएगा? वन टाइम। सेवन में नाइन कितना टाइम्स आएगा? एक भी समय नहीं, तो यहां पे जीरो लिख देंगे। ये सेवन जंप होके यहां चला जाएगा। सेवेंटी फाइव में नाइन कितना टाइम्स आएगा? एट टाइम्स, नाइन एट सेवेंटी टू, थ्री रिमेनिंग। थर्टी फोर में नाइन कितना टाइम्स आएगा? नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, सेवन रिमेनिंग। सेवेंटी टू में नाइन कितना टाइम्स आएगा? एट टाइम्स। थ्री में नाइन कितना टाइम्स आएगा? एक टाइम्स में जीरो लिख देंगे, ये थ्री जंप होकर इधर चला जाएगा। थर्टी सिक्स में नाइन कितना टाइम्स आएगा? Four times and got answer. Thank you, all the best.